एक आधार और एक ही समांतर रेखाओं के बीच की आकृतियाँ। अब इस आकृति की ओर देखें। हम देख सकते हैं कि समांतर चतुर्भुज ABEC तथा समांतर चतुर्भुज ABFD में आधार AB उभयनिष्ठ है। साथ ही समांतर चतुर्भुज ABEC के शीर्ष C और E जो भुजा AB के सम्मुख हैं तथा समांतर चतुर्भुज ABFD के शीर्ष D और F जो भुजा AB के सम्मुख हैं, एक ही भुजा CF पर हैं जो AB के सम्मुख है। इसलिए हम कह सकते हैं कि दोनों समांतर चतुर्भुज एक ही आधार AB पर तथा एक ही समांतर रेखाओं AB तथा CF के बीच स्थित हैं। ठीक इसी तरह इस चित्र में ADB तथा ACB दोनों त्रिभुज एक ही आधार AB पर तथा एक ही समांतर रेखाओं AB तथा DC के बीच स्थित हैं। इसलिए दो आकृतियाँ यदि एक ही आधार पर स्थित हैं और उभयनिष्ठ आधार के सम्मुख स्थित उनके शीर्ष एक ऐसी रेखा पर स्थित हैं जो आधार के समांतर हैं तो वो आकृतियाँ एक ही आधार और एक ही समांतर रेखाओं के बीच की आकृतियाँ कहलाएँगी।